Dear students, मैं दिविंदर सिंग चैल, साइंस मास्टर, सरकारी हाइज स्कूल, शेरकर, डिस्ट्रिक फाजल का, आप सब दा स्वागत का दा, प्यारे विद्यार्थियो, अज असी जमात सत्वी, दा पार्ट गियारा, ट्रांस्पोर्टेशन अनिमल्स अनिमल्स, इस पार्ट दे वि है ओ है कि what is transportation, तक transportation दा एक सदारण शब्दां दे विच अर्थ है, वकवक पदा आर्थां दा एक जगातों, दूसरी जगात तक जणा, विद्यार्थियो, जन्तुआ दे विच, बहुत सारे ऐसे साड़े श्रीर दे विच पदा आर्थां, जिनना नो, श्रीर दी हर एक सेल तक हर एक आंग तक पुचाना हुंदा है इसे तरह शरीर दे विच कई क्रियामा हुंदे हन जिन्ना दे परिनाम से रूप खुश्वानी कारक फोकट पदार्थ पन दे हन जिन्ना नो शरीर तों बाहर का डिनावी लाजमी हुंदा है ताई सारे कम ट्रांस्पोर्टेशन कहों दे हन इस ट्रांस्पोर्टेशन नो करन लई पाव वक वक ततानों वक वक पदार्थानों एक जगह तों दूसरी जगह तक जान लई एक सिस्टम साड़े शरीर विच है जिसनों सी कहने हां सर्कुलेटरी सिस्टम सर्कुलेटरी सिस्टम दे विच कई आंगहन पागहन जिमे की दिल या हाट खोन या ब्लड आते वकवक ब्लड वेसल आज जैसी ये इस चैटर रहीं सर्कुलेटरी सिस्टम दे पाग ब्लड आते ब्लड वेसल इन आ दे बारे समझागे विद्यारते हो जिमे की तुसी स्क्रीन दे विच देख रही हो वाट इस ब्लड या खोन की है विद्यारते खोन एक अजेहा तरल बदार्थ है जो ऑक्सीजन आते पोशक ततानों वकवक सेल्स तक पुचाओंदा है नाल ही कार्बन डायकसाइड आते फोकट बदार्थानों बाहर निकालन दे विच भी हल्प करता है ब्लड इस ट्रांस्पोर्ट लिक्विड पंप्ड बाई हार्ट पाव ट्रांस्पोर्ट करन दा अजेहा तरल बदार्थ है ब्लड जिसनों साड़ा देल या साड़ा हार्ट पंप करता है विद्यारतियों खोन दे कुछ वक्वक components हैं सब तो पहला plasma, दूसरा RBC ये जिसनों से red blood cells भी कहने हैं तीसरा WBC ये जिसनों से white blood cell कहने हैं तिच्छोथा पाग platelets ता आओ विद्यार्थियो एक एक करके से एना दे बारे जान दे हैं विद्यार्थियो खोन दा सब तो पहला component जिसनों से कहने हैं blood plasma जिमे कि तुसी screen विच देख रहे होंगे जिद्याति हो blood plasma is a yellowish liquid component yellowish पाव पीले रंग दा तारल पदार्थियोंदा है हून इस दा कम की है it holds the blood cells protein and other constituents पाव खोन दे विच होई जिनने V cells होने है चाहे WBC चाहे RBC या platelets उनना सब नो carry करदा है plasma हलके पीले रंग दा तारल पदार्थ है लग पग खोन दे विच्चों 54% या 55% दे राउंड बाउट plasma होन दा है पीले रंग दा तारल पदार्थ है इस दा कम की है जिनिया भी blood cells हम चाहे WBC या RBC या platelets उननो carry करना ता एसी खोन दा पहला component that is called blood plasma होन भी दे आठियो गल करदे हा RBC या जिसनों सी red blood cells भी केंदे हा एक single RBC किस तरह दा नजर रहुदा है वो तुसी इस वीडियो दे बेच देख रहे होंगे विद्यातियो red blood cells या लाल खोन cells इना दे बेच एक खास किसमदा protein होन दा है जिसनों सी कहने हा hemoglobin होन hemoglobin की करदा है विद्यातियो hemoglobin oxygen नो carry करदा है पाव oxygen नो अपने नाल जोड़दा है तो उसनों के लेके जानदा है होन इस स्लाइड दे बेच विद्यारतियो जिकर तुसी सजे पासे इस डायग्राम दे बेच थोड़ा गौर करो विद्यारतियों असी सा क्रिया रही oxygen सड़े शरीर दे अंदर लेने हाँ वो लंग्स विच जन्दी है जिस तो बाद हो खोन दे विच मिल जन्दी है होन विद्यारतियों खोन दे विच हुन दे हाँ RBCs या red blood cells इन आदे विच मोजूद हुनदा है हीमोगलूबिन जो की oxygen नों अपने नाल जोड लेनदा है अते इस तरह वो oxygen साड़ी बाड़ी दियां वाकवाक cells तक पहुंच जन्दी है होन एक सवाल हो रहोंदा है वो है कि खोनदा रंग लाल क्यों होंदा है विद्यातियों अगली स्लाइड जेकरसी देखिए वाई ब्लड लुक रेड ये लाल क्यों नजर रहोंदा है विद्यातियों जिमे कि तो अनुमें दस्या RBC या लाल खोनदियां cells दे विच हीमोगलोबिन नामदा प्रोटीन होंदा है इस हीमोगलोबिन दे विच लाल रंग दे कंपाउंड जिन्ना नुमसी हीम कहने है वो पाई जान दे हन जेड़े ऑक्सीजन नुम कैरी करनदा काम करते है जिमें कि तो सी ये दचितर च भी देख रहे होंगे रेड ब्लड सेल्स ने जिन्ना दे विच हीमोगलोबिन मॉलिक्यूल्स थो नुम नजर आ रहे है एरो दिला ही दिखाया गया उना नुम हुण ऑक्सीजन इन्हा हीमोगलोबिन मॉलिक्यूल्स नाल एडप हो जन्दी है जोड जन्दी है इस तरह साक्रिया दुरान अंदर लेगी ऑक्सीजन खुन्दे विच हीमोगलोबिन रही कैरी होंदी है ति उस्तो बाद ए ऑक्सीजन श्रीर दी हर एक सेल तक पहुचा देती है देट्स वाए खुन्दा रंग भी लाल नजर होता है विद्यार्थियों पहला पाग ये पहला कॉंपोनेंट ब्लड दा सी ब्लड प्लाज्मा दूसरा हर बीसी हुणगल कर दें हां तीसरे कॉंपोनेंट दी that is called WBC ये वाइट ब्लड सेल विद्यार्थियों जी में कि तुसी चेत्र देवेच देख रहे होंगे साड़े शरीर दे विच जीकर किसे भी तरह दा कोई बिमारी नूं या इंफेक्शन नूं लियाओन वाड़ा कोई वाइरस या बैक्टीरिया साड़े शरीर दे अंदर एंटर करदा है ता कोना नाल WBC एक तरह नाल लड़ाई लड़ दे हां ता असी एक कह सकते हां कि WBC या वाइट ब्लड़ सेल्स साड़े शरीर दे विच सिपाही दी तरह काम करदे हां अगर कोई वी इन्फेक्शन वाड़ा कोई वी वाइरस या बैक्टीरिया साड़ी बॉड़ी चैंटर करूगा ता ए उननाल जंग लड़ दे हां साड़े शरीर नूं किसे भी होन वाली डिजीज दों बचोंच साड़ी हेल्प कार दे हां ता ए है WBC दा कम होन वे दियार्थियो गल कर दे हां ब्लड प्लीटलेट्स जेड़ा की चौत्था कॉंपोनेंट है ब्लड दा दियार्थियो की तुसी कदे होना असी सारे खेड़ दे हां, कूंदे हां इनना सारिया देने करिया मादे दुराण 166 भी लग दի हां द्यार्थियों तुसी कदे गौर कीता है कि जित्थे तो अड़े साट लग दी है कुझ दिना दे बाद उसे साट दे उपर एक सक्त पपड़ी आ जान दी है जखम साड़ा पार जान दा है तो थोड़े दिना बाद उपपड़ी भी शरीर तो लग हो जान दी है आसी देख दिया कि थल्ले नमी स्किन बढ़ जान दी है दियार्थियों जखम नुपर न ये सब तो महत्तपून कम है साड़े शरीर दे विच इस कम नुँ कर दे हन ब्लड प्लेट लट्स जी में कि तुसी समणे स्क्रीन दे विच एनिमेशन राही भी देख रही होंगे जीकर साड़े शरीर दे किसे भी हिस्से थे कोई चोट लग दी है या कोई साट लग दी है ताँ ब्लड प्लेट लट्स जना नूं इस विडियो दे विच पी रहिं दर्शाया गया है एप ब्लू कलर दे कीशल कोई याँ सब्लड प्लेट लट्स तो जखम वाली जगह ते पहुंच दे हं वे ते एक हलकी पतली पपड़ी बना दे हैं जड़ी हॉली हॉली सोक जन्दी है जिसनों सी क्लॉट भी कहने है ते कुछ दिना बाद उस जगह ते उस जखम वाली जगह ते नमी स्किन बन जन्दी है ते उस जखम नू परना आते bleeding पाव खोन जी थोरे सरे होंदा है उस रिसावनू रोकन दे वेच ब्लड प्लेटलेट्स help कर दे हैं ता AC ब्लड दे चार components पहला ब्लड प्लाज्मा तूसरा RBC तीसरा WBC तूसरे ब्लड प्लेटलेट्स होन विद्यार्थियो गल कर दे हैं अगली विद्यार्थियो साड़े शरीर दे वेच ब्लड वक वक तरह दियां वैसल्स हन जिन्ना दे रही परिभान कीता जान्द है ये वेसल्स तुसे अगर सधारन पाशाच असी समझे ता ये पाइपा ने जिन्ना दे रही ब्लड साड़ी ब्लड दे वेच देल तों सारी ब्लड दे वेच ते सारी ब्लड दे वाल मूवमेट करदा है ट्रांस्पोर्ट होनदा है विद्यार्थियों साड़े शरीर दे विच मेंली दो तरांदियां ब्लड वेसल्स हन पहलियां आर्टरीज ते दूजियां वेन आर्टरीज नूँ पंजाबी दे विच तमनी कहने हां ते वेन्ज नूँ शिरा विद्यार्थियों अगर तूसी डाइग्राम एदर देखोंगे ता आर्टरीज नूँ रेड कलर नाल दिखाया गया है ते वेन्ज नूँ ब्लू कलर नाल पाव तमनियां नूँ लाल रंग नाल दिखाया है ते शिरावा नू नीले रंग एद आवी एक कारण है विद्या या ओक्सीजन रिच ब्लड उसनो देल तो साड़े श्रीड दे सारे टिशू ते सेल्स तक लेके जान दिया हैं साख रिया दुरान जड़ी ओक्सीजन असी अंदर लेई उस साड़े ब्लड च मिली उस तो बाद वो हाड च गई हाड तो बाद इना आर्टरीज रही ब्लड नो बॉड़ी दे हर टिशू ते हर सल तक पहुचा देता जान दा है इना आर्टरीज या तम्निया दी मददनार दूसरी ब्लड बैसल जिसनो सी वेन या शिरा करने हां इना द की काम है विद्यार्थियो शिरामा रही साड़े सारे श्रीर तो डी ऑक्सीजनेट ब्ल पाव ओ ग्लड जिस देवेच कार्बंडाय उक्साइड दी मात्रा ज्यादा है शिरामा रही या वेन्ज रही साड़े सारी बॉड़ी तों सारी सेल्स तों सारे टीशू तों डी ऑक्सीजनेट ब्लड उसनों पहुचाया जान दा है हार्ट तक जिस्तो बाद हार्ट तों उ पहुचाया जाओगा लंग्स तक तों सा क्रिया रही और कार्बंड यॉक्साइड नों से शिरीट तों बार काटता है ता बेसिकली ब्लड वेसल्स साड़े शिरीट देवेच तो तरह यहां पहली हां आर्टरीज ते दूसरी हां वेन्स आर्टरीज दाकम ऑक्सीजन वाले खोन नों साड़े बॉडी दे हर सेल हर टिशू तों बाद उसनों लंग्स त्राही सा क्रिया दुरान शिरीट तों बाहर निकालना ता एसी साड़ा ट्रांस्पोर्टेशन इन एनिमल्स दा पाग पहला जिस देवेच असी सिख्या खोन की है खोन दे वकवक कॉंपोनेट के डेहान ते किस तरह दिया दो ब्लड वैसल जिनना दे राही खोन ट्रांस्पोर्ट कीता जादा है मैं आज कर दा हाँ फॉन्वे चक्टर समझा गया होगे का थैंक्यू बेरी मच्च स्टे होम स्टे सेफ कर दो कर दो कर दो हम स्टे सेफ